हाँ जी, गुड इवनिंग। Government देखिए आए दिन लोगों की एसेट्स फ्रीज करते रहती है, कभी किसी रिकवरी के लिए, कभी किसी रिकवरी के लिए, ये तो आपने सुना ही होगा। लेकिन क्या कभी आपने ये भी सुना है कि Govt की एसेट्स किसी प्राइवेट एंटिटी ने फ्रीज कर ली और उसके साथ साथ पाँच लाख करोड़ की और एसेट्स आइडेंटिफाई कर रखी हैं फ्रीज करने के लिए? शायद नहीं सुना होगा क्योंकि आज तक ये हुआ नहीं था, लेकिन अब हो चुका है। We have a precedent. तो आज उसी के बारे में बात करेंगे और मैं आज आपको एक ऐसी डिटेल्ड Case Study बताने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में, regarding Vodafone, Cairn Energy and fifteen other entities जिन्होंने साथ में मिलके सक्सेसफुली सरकार को एक लाख करोड़ रुपए छोड़ने पे मजबूर कर दिया। छोटा अमाउंट नहीं होता एक लाख करोड़ का। ये Case Study सुन के आपको मज़ा आ जाएगा अगर आपको थोड़ा भी टैक्स प्लानिंग में इंटरेस्ट होता है तो, ये जानने में इंटरेस्ट होता है कि कैसे ये सारी चीज़ें करी जाती हैं। I've been researching on this topic continuously since the past twenty hours and I've not been able to sleep considering how exciting this is. इस Case Study में आपको इतने ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलेंगे जो देखने के बाद आपको लगेगा कि कोई मूवी की स्टोरी चल रही है। पूरी Case Study के एंड में there is going to be around four to five tough questions जो कि मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एंड आप अगर आंसर करने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा how litigation and politics both work domestically as well as internationally. Start करते हैं। ये देखिए, मैं आपको पहले Vodafone केस के बारे में बताने वाला हूँ, सारी डिटेल्स बताऊंगा, शुरुआत कहाँ से हुई थी, आज के टाइम पे केस कहाँ पे खड़ा है। फिर हम बात करेंगे Cairn Energy वाले केस के बारे में और उसके बाद बात करेंगे अब ये जो Retrospective Amendment को हटाने की बात करी गई है Lok Sabha में बिल प्रेजेंट करके, वो क्या करी गई है, क्यों करी गई है, सरकार क्या फेवर करी है या फिर मजबूर हो चुकी है, वगैरह वगैरह। तो सारी चीज़ों की बात करेंगे, एक एक करके स्टार्ट करते हैं। देखिए, टाइमलाइन ऑफ इवेंट्स, ये कौन से इवेंट्स की बात हो रही है? Vodafone वाले केस की बात हो रही है। उसको शुरू करने से पहले एक बार जल्दी से देखते हैं कि Section 9 ये सारी अमेंडमेंट्स आने से पहले, Retrospective Amendment आने से पहले दिखता कैसा था। देखिए, Section 9 का मैंने बेयर टेक्स्ट खोल रखा है। Incomes deemed to accrue arise in India, कौन सी इनकम्स को माना जाएगा कि ये इंडिया में एक्रू अराइज हो रही है, as a result of which section number five बोलेगा कि आपका रेजिडेंशियल स्टेटस कुछ भी क्यों ना हो, चाहे आप बाहर के इंसान हो, आपके हाथ में ये वाली इनकम टैक्सेबल होने वाली है। तो कौन सी इनकम पे डीमिंग प्रोविजन लगाया जाता था before this amendment also. Section number nine one और नाइन वन के अंदर भी फर्दर हम वन को देखने वाले हैं, सब क्लॉज वन को। The following incomes shall be deemed to accrue arise in India, जिसके अंदर क्या बोल रखा है, जो पार्ट मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ उसी को रीड करिएगा। All incomes which are accruing or arising, whether directly or indirectly, through the transfer of a capital asset जो भी इंडिया में सिचुएटेड है, सिचुएट इन इंडिया, यानी कि कोई भी कैपिटल एसेट अगर इंडिया में सिचुएटेड है उसको आपने ट्रांसफर कर दिया है तो उससे आने वाली जो भी आपकी इनकम होगी उसको माना जाएगा कि वो इंडिया में एक्रू अराइज होती है। As a result of which section number five बोलेगा कि चाहे आप रेजिडेंट हो चाहे नॉन रेजिडेंट हो, आपके हाथ में ये वाली इनकम टैक्सेबल होने वाली है, रेजिडेंशियल स्टेटस मैटर नहीं करता। तो ये तो था आपका Section 9 even before all of this tax planning happened. अब देखिए हुआ क्या, Hutchison telecommunications international limited Hong Kong की एंटिटी थी जिसको इंडिया में इन्वेस्ट करना था। अब इंडिया में इनको करना क्या था, हच की ब्रांच खोलनी थी, टेलीकम्युनिकेशंस बिजनेस में आना था, लेकिन इनको ये सेक्शन पता था कि सेक्शन क्या बोलता है और क्या नहीं बोलता है। और इनके दिमाग में था मान लो हम हज़ार करोड़ रुपए डालते हैं तो आइडिया तो यही है ना कि कंपनी को ग्रो करना है, बीस हज़ार करोड़ की बनाना है, दो लाख करोड़ की बनाना है। तो कल को इतनी बड़ी कंपनी हम बना लेते हैं और कल को किसी भी इंसान को बेचते हैं तो ये वाला सेक्शन ट्रिगर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इंडिया की कैपिटल एसेट होगी, इंडिया में सिचुएटेड कंपनी होगी, उसको बेचेंगे तो जितने भी कैपिटल गेन्स निकल के आएंगे उस पर अच्छा खासा टैक्स देना पड़ेगा, दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट के रेट पे, including all of the cesses, surcharge वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे इनके दिमाग में टैक्स प्लानिंग स्टार्टिंग से ही थी और इन्होंने करा क्या, देखिए, Hutchison telecommunications international limited based in Hong Kong, उन्होंने एक बीच में एंटिटी बना दी which is CGP investments holdings limited. और ये एंटिटी कहाँ पे बनाई गई, देखिए कंट्री को बहुत ध्यान से चूज करा गया, केमैन आइलैंड यहाँ पे बनाई गई, जो कि एक टैक्स हेवन है। हेवन नहीं होता है, H E A V E N नहीं होता, हेवन होता है। टैक्स हेवन कौन सी कंट्रीज को बोला जाता है? उन कंट्रीज को बोला जाता है जहाँ पे या तो टैक्स लगता ही नहीं है, इनकम टैक्स की बात हो रही है, या फिर अगर लगता है तो इतने नेग्लिजिबल रेट्स पे लगता है, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट के रेट पे, जिसको टैक्स का रेट नहीं बोला जा सकता। तो यहाँ पे उन्होंने कंपनी खोली है, क्यों खोली है कुछ ही देर में आपको समझ आ जाएगा। ये कंपनी खोली गई जो कि हंड्रेड परसेंट सब्सिडरी थी किसकी, इस वाली कंपनी की। और फर्दर इस कंपनी को 67% शेयर्स दिए गए हचिसन एसआर लिमिटेड में। हचिसन और एसआर इनका एक कंग्लोमरेट था ये जो इंडिया में बनाया गया था टेलीकम्युनिकेशन बिजनेस के लिए, जिसमें हच के पास 67% यानी कि मेजॉरिटी स्टेक था। इंडिया में इन्होंने बिजनेस चालू करा, थोड़े टाइम तक चलाया भी, उसके बाद जब लगा कि नहीं यार इंडिया में कोई खास प्रॉस्पेक्ट्स नहीं है हमारे बिजनेस को ग्रो करने के और हम इसको बेचना चाहेंगे, तो बेचने की इन्होंने इच्छा जताई कि हम इसको बेचना चाहते हैं अपने स्टेक को। और Vodafone उसी टाइम के आसपास इंडिया में घुसना चाह रहा था। Vodafone ने क्या सोचा, देखिए Vodafone एक यूके बेस्ड ग्रुप है, Vodafone group PLC UK based entity है। इन्होंने 100% शेयर्स ओन कर रखे थे किसमें, Vodafone इंटरनेशनल होल्डिंग्स में, जो कि नेदरलैंड्स बेस्ड एक एंटिटी है। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने इच्छा जताई इसके पास आके, हच के पास, कि हम आपकी जो इंडिया में जितनी भी एसेट्स हैं सारी की सारी खरीदना चाहेंगे, आपका बिजनेस आप नहीं चलाना चाहते, हम चला लेंगे। तो हम जो चला लेंगे आपकी एसेट्स लेंगे, बदले में कुछ ना कुछ पैसे भी देने पड़ेंगे। तो यहाँ पे डील हुई है, लेकिन डील देखिए कितने ध्यान से स्ट्रक्चर करी गई है ताकि इंडिया को एक रुपये का टैक्स ना मिले। अब यहाँ पे हचिसन इंटरनेशनल लिमिटेड जो कि हांगकांग बेस्ड एंटिटी है, अगर वो हचिसन एसआर लिमिटेड के 67% शेयर्स जो कि उसी की सब्सिडरी ओन करती थी, अगर इसके शेयर्स ट्रांसफर कर देती है Vodafone को, तो सेक्शन नंबर 9 ट्रिगर हो जाएगा। क्यों? इंडिया में सिचुएटेड कैपिटल एसेट वो आपने ट्रांसफर कर दी है, उससे इनकम निकल के आ रही है, तो इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा बिकॉज डीमिंग प्रोविजन लग जाता है। लेकिन इन्होंने क्या करा, देखिए, जब हच को इसके सारे के सारे शेयर्स, इसकी सारी की सारी अपनी एसेट्स बेचनी थी Vodafone को, तो उन्होंने इसके कोई भी शेयर ट्रांसफर नहीं करे Vodafone को।
उन्होंने ट्रांसफर करे सीजीपी इन्वेस्टमेंट्स होल्डिंग्स लिमिटेड के 100% शेयर्स जो भी इसके पास थे, किसको? Vodafone की नेदरलैंड्स वाली एंटिटी को। तो ये जितने भी शेयर्स थे 100% इसके शेयर्स वो इसको दे दिए गए और बदले में Vodafone ने क्या करा, इनको 11.1 बिलियन डॉलर्स के आसपास की पेमेंट कर दी इसी की कंसिडरेशन के तरीके से। वही चीज़ मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखी है। देखिए 2007 मई के अंदर ये वाली ट्रांजैक्शन हुई थी जहाँ पे Hutchison telecommunications international limited which is a Hong Kong based entity, उसने क्या करा, all the shares of CGP investments holding limited वो ट्रांसफर कर दिए Vodafone इंटरनेशनल होल्डिंग्स को जो कि नेदरलैंड्स बेस्ड है, और बदले में उसको 11.1 बिलियन डॉलर्स मिल गए। अब ये ट्रांजैक्शन जैसे ही हुई इंडिया में खबर फैल गई, हर न्यूज़पेपर में छपने लगा, अब से हच खत्म हो गया है, Vodafone ने टेक ओवर कर लिया, इतनी बड़ी डील हुई है, ये भी आने लगा। टैक्स के जितने भी ऑफिशियल्स थे वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कुछ ना कुछ टैक्स आएगा, लेकिन आया नहीं। और जैसे ही टैक्स नहीं आया इनके कानों में घंटी बजी कि ये हो क्या रहा है। और जब इन्होंने देखना शुरू करा तब उनको पता चला पूरा गेम क्या है। टैक्स के ऑफिशियल्स ने डिमांड करा कि भाई साहब यहाँ पे जितना कैपिटल गेन हुआ है, यानी कि हच ने ये एंटिटी के अंदर 67% स्टेक लेने के लिए जितना भी पैसा इन्वेस्ट करा था और जितने में इसको बेचा है Vodafone को, इन दोनों के बीच में जो भी डिफरेंस है यानी कि कैपिटल गेन, उस पर टैक्स निकल के आना चाहिए था 7,000 करोड़ के आसपास का, और टैक्स ऑफिशियल्स कह रहे हैं हमारे पास 10 रुपये नहीं आए। तो ये हुआ क्या है, तुमने तो पढ़ा ही नहीं ढंग से सेक्शन नंबर 9 को, हमें टैक्स दो इतना, अभी की अभी दे दो, कितने, 7,000 करोड़ रुपए। यहाँ पे हच ने समझाया कि भाई साहब देखिए गेम आपके साथ हुआ क्या है। गेम छोटा सा ऐसा हमने खेला है कि सेक्शन नंबर 9 कहता है इंडिया में सिचुएटेड कैपिटल एसेट जो भी है अगर उसको ट्रांसफर करा जाता है इंडियन कैपिटल एसेट को, तो आने वाली जो भी इनकम होगी उसको डीम करा जाएगा to accrue arise in India. क्या हमने इंडिया की एंटिटी के जो शेयर्स थे, ये हचिसन एस आर लिमिटेड, इसके शेयर्स किसी को भी ट्रांसफर करे हैं? नहीं। पहले भी यही ओन करती थी, आज के टाइम भी इस ट्रांसफर होने के बाद भी यही एंटिटी ओन करती है। हमने तो इसके शेयर्स ट्रांसफर कर दिए हैं। माना इफेक्टिवली वही चीज़ हुई है कि पहले इसके शेयर्स हम ओन करते थे, इफेक्टिवली ये 67% शेयर्स वो भी हमारे थे, अब ये हमने दूसरी एंटिटी को दे दी है तो 67% शेयर्स इसके वो भी उसके पास चले गए हैं। इनडायरेक्टली हमने इसके शेयर्स ट्रांसफर कर दिए हैं, लेकिन डायरेक्टली तो नहीं करे ना। और अगर आप सेक्शन की लैंग्वेज के हिसाब से जाते हैं वर्ड बाय वर्ड, तो यहाँ पे बाहर की एंटिटीज़ के बीच में ट्रांसफ़र हुआ है और जो ट्रांसफ़र हुआ है वो भी बाहर की एंटिटी का ही हुआ है। सो दीज कैपिटल गेन्स जो भी यहाँ पे ट्रांजैक्शन से अराइज हो रहे हैं वो बिल्कुल हो रहे हैं, लेकिन कहाँ पे हो रहे हैं? इंडिया में नहीं हो रहे, केमैन आइलैंड में हो रहे हैं। और यहाँ पे हम टैक्स पे कर देंगे कितना? ज़ीरो, क्योंकि ये एक टैक्स हेवन है। सो बेसिकली यहाँ पे आपको जितने का भी गेन हुआ, 50,000 करोड़ का, 60,000 करोड़ का, उस पर एक रुपये का टैक्स नहीं दिया हच ने। अब यहाँ पे देखिए पकड़ा किसको गया, Vodafone को पकड़ा गया। यहाँ पे जितने भी आपकी डिस्कशन चालू होगी वो पूरी ही Vodafone सेंट्रिक होने वाली है। दिमाग में क्वेश्चन आना ज़रूर चाहिए, ये कैपिटल गेन्स हुए किसको थे? हचिसन को हुए थे, क्योंकि शेयर्स किसके पास थे? इसके पास थे। इसने इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी थी और इसने ही इन शेयर्स को बेचा था आगे दूसरी एंटिटी को। तो इसने जब इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी थी और आगे दूसरी एंटिटी को बेचा था, इतने में बेचा था, गेन्स इसके हाथ में आ रहे थे, तो कैपिटल गेन्स टैक्स वो देना भी इसका बनता था। सरकार ने फिर इसको क्यों नहीं पकड़ा? नोटिस Vodafone के पास क्यों गया कि तुम 7,000 करोड़ रुपए दो? इससे पकड़ना चाहिए था ना, प्राइमरी टैक्स लाइबिलिटी इसकी बनती थी।
बात सही है, इसको नोटिस जाना चाहिए था, सरकार की गलती थी, लेकिन उन्होंने इसको क्यों पकड़ा? इसको इसलिए पकड़ा बिकॉज सरकार ने एक ये भी प्रोविजन बना रखा है इनकम टैक्स एक्ट में कि आप कभी भी किसी भी बाहर वाली एंटिटी को कोई भी पैसा देते हैं जिस पैसे पे उसको इंडिया में इनकम टैक्स देना बनता है तो आपको टीडीएस काट के पेमेंट करनी होती है। इसने टीडीएस नहीं काटा, ये मानते हुए कि टैक्स लगेगा ही नहीं, तो सरकार ने इसको पकड़ा। दिमाग में आना चाहिए कि इसको क्यों पकड़ा, इसको पकड़ना चाहिए था यार, प्राइमरी लाइबिलिटी तो इसकी ही थी ना, बेशक दोनों को नोटिस भेजते लेकिन अकेले इसको क्यों भेजा? क्योंकि सरकार को पॉसिबिलिटी ही लग रही थी कि इससे ही पैसा रिकवर हो सकता है। क्यों? क्योंकि हचिसन ने अपना इंडिया में जितना भी स्टेक था सारा बेच बाच के वो निकल चुकी थी, इंडिया में उसकी कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं थी। तो अगर हच मना भी कर देती कि मैं तुम्हें दस रुपये नहीं दूंगी, सरकार किससे सीज करती कोई भी एसेट्स, कौन सी एसेट्स फ्रीज करती, कैसे उसको धमकाती, कुछ नहीं कर पाती। तो सरकार ने कहा ये वाला जो मुर्गा है, इस वाले मुर्गे की अब ये सारी की सारी एसेट्स हैं इंडिया में, तो इससे पैसे मांगते हैं, अगर इसने ज़्यादा चेक चेक करी तो इसकी एसेट्स इंडिया में हम सीज भी कर सकते हैं, फ्रीज करके बेच भी सकते हैं, जो करना चाहे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो पकड़ा गया किसको? Vodafone को। नोटिस पहुंचा इसके पास कि सात हज़ार करोड़ का टैक्स आपको पे करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बेशक आपने डायरेक्टली इंडिया की कोई एसेट ट्रांसफर नहीं करी हो, लेकिन ये जो एंटिटी है ये बस पेपर पे एग्जिस्ट करती है, कोई काम नहीं करती। इसकी पूरी वैल्यू जो भी निकल के आती है वो इसलिए निकल के आती है क्योंकि इसके पास 67% Hutchison एस आर लिमिटेड इसके शेयर्स हैं। तो ये जो आपने बेची है, अगर आपने साठ हज़ार करोड़ में बेची है तो साठ हज़ार करोड़ पूरी वैल्यू इसी से आ रही है। As a result of which indirectly ही सही, लेकिन आपने Indian entity, Indian capital asset को ट्रांसफर करा है, section number nine is getting invoked. ये डिस्कशन हुई। Vodafone ने अभी भी अपना वही स्टांस रखा कि हमें टीडीएस काटना बनता ही नहीं था, बिकॉज आप जो इंटरप्रिटेशन ले रहे हैं this is very far fetched. Section number nine does not provide anything of such sort. Section number nine अगर आप प्लेनली रीड करते हैं तो उसमें ऐसा कहीं पे भी प्रोवाइडेड नहीं है। हमने बाहर की एंटिटी को ही ट्रांसफर करा है, इंडिया में टैक्स बनता ही नहीं था, ना ही इसको पे करना था, ना ही हमें टीडीएस काटना था। सरकार मान नहीं रही थी, उन्होंने तो डिमांड रेज कर रखी थी सात हज़ार करोड़ की। तो फिर हुआ क्या, सितंबर 2007 में डिपार्टमेंट ने जब Vodafone के ऊपर नोटिस भेजा और हच के ऊपर नहीं भेजा, इसको बोला कि टीडीएस तुमने नहीं काटा था, पूरा का पूरा टैक्स तुम्हें अब पे करना पड़ेगा। तो ये जो डिमांड थी, demand of seven nine nine zero crore raised on Vodafone for not deducting TDS, इसको कंटेस्ट करा, इसको चैलेंज करा Vodafone ने कहाँ पे, बॉम्बे हाई कोर्ट में। एंड बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या बोला, सरकार सही कह रही है, आपका टैक्स देना बनता है। तो basically Vodafone lost at this particular forum. अभी भी वो सेटिस्फाइड नहीं थे, अच्छी खासी डिमांड है। तो वो हाई कोर्ट के बाद कहाँ पे जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट के अंदर उन्होंने चैलेंज करा हाई कोर्ट की जजमेंट को और वहाँ पे वो जीत गए। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया Vodafone को टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है, आप जो भी इंटरप्रिटेशन बता रहे हैं सेक्शन नंबर नाइन की जो सरकार बता रही है, ये काफ़ी ही ज़्यादा वाइड इंटरप्रिटेशन आपने ले रखी है। सेक्शन के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा, as a result of which जब बाहर की एंटिटीज़ के बीच में ट्रांसफर हुआ है और बाहर की एंटिटी का हुआ है, इंडिया का टैक्स लेना नहीं बनता है। अब जैसे ही ये जजमेंट आई, सरकार ने कहा देखो ऐसे तो काम नहीं चलेगा। क्यों? ये तो अकेला केस है सात हज़ार करोड़ का, ऐसी बहुत सारी एंटिटीज़ हैं जो कि इस लूप होल को अगर ऐसे ही एक्सप्लॉइट करने लग गई तो पुराना कितना सारा टैक्स हम लूज़ कर जाएंगे और लोगों को आदत लग जाएगी लूप होल्स को ऐसे यूज़ करने की।
तो यही चीज़ को मद्देनजर रखते हुए 2012 के अंदर क्या हुआ देखिए, in 2012 to overrule the Supreme Court's judgment, उस टाइम की जो गवर्नमेंट थी यानी कि यूपीए गवर्नमेंट जहाँ पे कांग्रेस मेजोरिटी में थी, उन्होंने रेट्रोस्पेक्टिवली अमेंड कर दिया मल्टीपल सेक्शंस को of the income tax act. क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तो कोई भी कोर्ट नहीं आता इंडिया में। अगर आप सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को ओवर रूल करना चाहते हैं तो अकेला तरीका आपके पास वही होता है कि आप एक्ट को ही चेंज कर दें, ताकि एक्ट को ही अगर चेंज कर दिया जाएगा तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो पुराने अनअमेंडेड एक्ट की इंटरप्रिटेशन दी होगी वो ऑटोमेटिकली बेकार हो जाती है। और वो ही यहाँ पे करा गया। और मज़े की बात, रेट्रोस्पेक्टिवली करा गया। समझिए क्या करा गया। देखिए यहाँ पे मैंने आपको प्रोड्यूस करके बताया, वो एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिखाई जो कि सेक्शन नंबर 9 के अंदर ऐड कर दी गई। देखिए, for the removal of doubts, यानी कि ये चीज़ तो स्टार्टिंग से ही ऐसी थी 1961 जब से इनकम टैक्स एक्ट आया है जिसमें सेक्शन नंबर 9 था, तब से ही हमारे लिए तो यही इंटरप्रिटेशन थी। तुम्हें डाउट आ रहा था इसलिए उसको क्लैरिफाई करने के लिए बता रहे हैं। For the removal of doubts it has been clarified that an asset or a capital asset being a share or interest in a company or an entity जो भी रजिस्टर्ड है या फिर इनकॉर्पोरेटेड है इंडिया के बाहर, shall be deemed, मानी जाएगी to be and shall always be deemed to have been, यानी कि ये वाले वर्ड्स क्यों डाले गए ताकि 1961 से इस चीज़ को इफेक्ट दिया जाए, 2012 से नहीं दिया जाए जब ये Amendment लाई जा रही है। नॉर्मली जितनी भी अमेंडमेंट्स होती हैं वो प्रोस्पेक्टिव होती हैं, Amendment आने के बाद से एप्लीकेबल होती हैं, लेकिन इसको ये सारे वर्ड्स डालने की वजह से clarification and shall always have been deemed to have been situated in India, इन सारे वर्ड्स की वजह से क्या हुआ, इस Amendment को इफेक्ट दे दिया गया कब से, 1961 से, जब से इनकम टैक्स एक्ट एग्जिस्टेंस में आया था। Shall always have been deemed to have been situated in India if the shares or interest derives directly या फिर indirectly its value substantially from assets located in India. थोड़ा सिंप्लीफाई करके बताता हूँ आपको एक्सप्लेनेशन नंबर 5 को। इन्होंने सेक्शन के अंदर चेंज क्या करा, इन्होंने कहा देखो सेक्शन पहले तो ये प्रोवाइड करता ही था कि इंडिया की कोई भी एसेट अगर बेची जाती है आने वाले गेन्स इंडिया में डीम करे जाएंगे to accrue arise in India, as a result of which जो भी टैक्स पेबल आएगा पूरा आपको इंडिया में पे करना पड़ेगा। अब हम क्या कर रहे हैं, तुम ये जो बीच की एंटिटीज इंडिया के बाहर बनाने लग गए हो और इसको बेच के इंडिया में टैक्स देना अवॉइड करने लग गए हो, उसको रोकने के लिए हमने क्या करा है, हमने कहा तुमने जो इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेट करी गई या फिर इंडिया के बाहर रजिस्टर करी गई एंटिटी के शेयर्स बेचे हैं, अगर वो शेयर्स अपनी जो भी वैल्यू डिराइव करते हैं, उनकी जो भी वैल्यू है, यानी कि मान लीजिए आपने 60,000 करोड़ में इसको बेचा था, तो 60,000 करोड़ की इसकी वैल्यू कहाँ से आई, क्या इंडियन कंपनी की एसेट्स की वजह से आई है? अगर सब्सटैंशियली इसकी वैल्यू इंडियन एसेट्स की वजह से आ रही है तो इनके शेयर्स ट्रांसफर करने पे भी जो भी गेन्स आते हैं they will also be considered as accruing arising in India. क्यों? हम इस एसेट को भी डीम कर देंगे कि ये भी इंडिया में सिचुएटेड है, in spite of the fact कि इंडिया में सिचुएटेड नहीं है, तो इसको हम मानेंगे इंडिया में सिचुएटेड है, as a result of which Indian situated asset इसके शेयर्स ट्रांसफर करके जो भी गेन्स आ रहे हैं वो इंडिया में टैक्सेबल हो जाएंगे। और ये चीज़ मैंने आपको क्या बताई, 2012 के आगे से नहीं अप्लाई करी गई, हमेशा से कर दी गई 1961 से। As a result of which हुआ क्या, Vodafone को एकदम से एक झटका मिला कि सुप्रीम कोर्ट में आप जो भी केस जीते थे वो अब बेकार हो चुका है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने पुराने लॉ के हिसाब से इंटरप्रिटेशन दी थी जहाँ पे एक्सप्लेनेशन 5 नहीं थी, और अब हमने एक्सप्लेनेशन 5 इंसर्ट कर दी है from a retrospective effect, as a result of which 2007 में जो भी आपने ट्रांजैक्शन करी थी तब भी आपको मान के चलना पड़ेगा कि एक्सप्लेनेशन नंबर 5 सेक्शन नंबर 9 के अंदर थी, और ये अगर आप मानेंगे तो ये वाली ट्रांजैक्शन जो भी आपने करी थी इस पे इंडिया में टैक्स देना बन जाएगा। और ये चीज़ सुनते ही Vodafone का वही हाल था कि भाई साहब ये हुआ क्या, वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, हालात बदल दिए। और ये चीज़ जैसे ही Vodafone एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहा था, डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहा था, उनके पास आ गए लॉयर्स। उन्होंने कहा टेंशन क्यों लेते हो, इंडिया के बाहर देखो, इंडिया के बाहर तुम अभी भी बच सकते हो, इंडिया में हो सकता है तुम्हारे पास सारे एवेन्यूज़ खत्म हो गए हों, सरकार ने लॉ को ही चेंज कर दिया है, रेट्रोस्पेक्टिवली कर दिया है, तुम्हें सही नहीं लग रहा, लेकिन इंडिया में अब तुम कहीं पे भी नहीं जा सकते, किसी भी कोर्ट के पास नहीं जा सकते, क्योंकि लॉ ही चेंज हो गया है। लेकिन अकेला इंडिया थोड़ी है, इंडिया के बाहर भी आप जा सकते हैं। याद करिए इनकम टैक्स एक्ट में सेक्शन नंबर 90 के अंदर मैंने आपको बताया था कि कभी भी किसी भी कंट्री के साथ अगर आपका डबल Taxation Avoidance एग्रीमेंट होता है, डी टी डबल ए, यानी कि बायलेटरल ट्रीटीज़ जो होती हैं, अगर ऐसी कोई ट्रीटी आपकी किसी भी कंट्री के साथ है और वो ट्रीटी प्रोवाइड करती है कि आपको बेनिफिट मिल जाएगा, आपको टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है किसी भी एक्स वाई जी कंट्री के अंदर, तो उस कंट्री का जो डोमेस्टिक लॉ है उसको आप इग्नोर कर सकते हैं। क्यों? डी टी डबल ए या फिर डोमेस्टिक लॉ, दोनों में से जो भी आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होता है आप वो चीज़ चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे Vodafone ने उस एंगल को एक्सप्लोर करना शुरू करा। ट्रांजैक्शन कौन सी एंटिटीज़ के बीच में हुई थी? इन दोनों के बीच में। ये आपकी जो नेदरलैंड्स वाली Vodafone वाली एंटिटी है, इसने एक्वायर करे थे इनडायरेक्टली क्या, इंडिया के शेयर्स। तो इंडिया के साथ आपको कम्पीट करना है क्योंकि इंडिया डिमांड कर रहा है टैक्स और नेदरलैंड्स की एंटिटी इससे डिमांड कर रहा है टैक्स। तो यहाँ पे कौन सी ट्रीटी इन्वोक करी जाएगी? इंडिया नेदरलैंड्स ट्रीटी, उसको इन्वोक करा गया। और यहाँ पे Vodafone ने आर्ग्यू करा परमानेंट काउंसिल ऑफ आर्बिट्रेशन में जाके, जो कि हेग के अंदर है नेदरलैंड्स में, वहाँ पे जाके उन्होंने आर्ग्यू करा कि भाई साहब यहाँ पे हमारे साथ गलत करा गया है, ये जो हमारी ट्रीटी है, ट्रीटी के अंदर फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट उसके बारे में बात करी गई है जो कि हमें नहीं दिया जा रहा है। इंडियन एंटिटीज़ के साथ ऐसा कभी नहीं होता, लेकिन हमारे साथ ऐसा करा जा रहा है। रेट्रोस्पेक्टिव Amendment से हमसे फालतू का टैक्स डिमांड करा जा रहा है जो कि वैसे शायद किसी और से नहीं डिमांड करा जाता। और यही ट्रीटी को जैसे ही इन्वोक करा गया और इन्वोक करके परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अंदर ये आर्ग्यूमेंट दी गई that this is a gross violation of the fair and equitable treatment which is promised under the India Netherlands bilateral investment treaty. तो ये आर्ग्यूमेंट देने के बाद पीसीए ने जो जजमेंट दी उसमें टाइम लगा, लेकिन 2020 में फाइनली जब जजमेंट आई वो किसके फेवर में आई? Vodafone के फेवर में आई। In 2020, the PCA ruled in favor of Vodafone and asked the Indian government to stop pursuing them for taxes, यानी कि आप कोई भी टैक्सेस इनसे कलेक्ट नहीं कर सकते। सात आठ हज़ार करोड़ की आपने इनिशियली डिमांड रखी थी और उसके बाद इंटरेस्ट पेनल्टी सब कुछ ऐड कर करके बीस हज़ार करोड़ तक पहुंच गए थे। कुछ भी नहीं मिलने वाला आपको, ना ही इंटरेस्ट मिलेगा, ना ही पेनल्टी मिलेगी, ना ही टैक्स मिलेगा, ये बोला पीसीए ने। एंड उन्होंने बोला सरकार को कि परस्यू मत करिए Vodafone के सारी चीज़ें कलेक्ट करने के लिए। और उसके साथ साथ सरकार के ऊपर एक चीज़ डाल दी गई, क्या चीज़? आपको 40 करोड़ अपनी जेब से देने पड़ेंगे Vodafone को, किस चीज़ के लिए? To reimburse them for their legal cost, जो भी उनको बेयर करनी पड़ी है पूरे के पूरे प्रोसेस में सरकार को हराने के लिए।
तो यहाँ पे उल्टा सरकार की जेब से कुछ ना कुछ Vodafone के पास जाने वाला है। ये थी पूरी की पूरी Vodafone वाले केस की हिस्ट्री। अब बात करते हैं Cairn Energy वाले केस की हिस्ट्री की, कि उसमें क्या हुआ था, उसमें क्या क्या चीज़ें डिफरेंट थी। Cairn Energy वाला जो केस है वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग है Vodafone वाले केस से, बिकॉज वहाँ पे और ज़्यादा एग्रेसिवली सरकार ने भी एक्ट करा और Cairn Energy ने भी एक्ट करा। देखिए टाइमलाइन ऑफ द इवेंट्स, पहले बात करते हैं कि 2006 तक क्या स्ट्रक्चर हुआ करता था इस पूरे के पूरे ग्रुप का। Cairn Energy PLC, ये एक oil and gas exploration company है, ब्रिटेन बेस्ड है। ये 100% ओन करती थी शेयर्स किसके? Cairn यूके होल्डिंग्स के, जो कि अगेन ब्रिटेन बेस्ड है। ये 100% शेयर्स ओन करती थी किसके? Cairn इंडिया होल्डिंग्स के। नाम से लगता है इंडिया की एंटिटी है, लेकिन ये भी ब्रिटेन बेस्ड है, ये भी ब्रिटेन में ही बनाई गई थी। और ये फर्दर क्या करती थी? ये होल्ड करती थी काइन्स इंडियन एसेट्स। इंडिया में जितनी भी एसेट्स थी काइन की, जो ये ऑयल और गैस एक्सप्लोरेशन के लिए यूज़ करते थे, वो सारी की सारी अगेन ब्रिटेन की ये वाली एंटिटी ओन करती थी। इसके 100% शेयर्स इसके पास, इसके 100% शेयर्स इसके पास। ऐसे ग्रुप का एक स्ट्रक्चर हुआ करता था 2006 तक। लेकिन 2006 के आसपास इनके दिमाग में आया कि हम आईपीओ लेके आना चाहते हैं। इंडिया में जो भी पैसा लगाना है उसमें इंडिया के लोगों से ही पैसा रेज करते हैं, उनका पैसा ही लगाते हैं और उन्हीं को प्रॉफिट कमा के देते हैं। तो इस आइडियोलॉजी के साथ आईपीओ लाने के लिए इंडिया में कंपनी भी तो बनानी पड़ेगी। अभी तक आपकी कोई भी कंपनी इंडिया में नहीं है, तीनों ही ब्रिटेन बेस्ड है। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने इंडिया में एक कंपनी बनाई जिसका नाम रखा गया Cairn India limited. Now this is India based. और इसको क्या करा, इसको इंडिया की उनकी जितनी भी एसेट्स थी सारी की सारी ट्रांसफर कर दी। कैसे? अभी तक इंडिया की एसेट्स सारी इस वाली एंटिटी के पास थी और इस वाली एंटिटी के शेयर्स इस वाली एंटिटी के पास थे। तो इस वाली एंटिटी ने इसके सारे के सारे शेयर्स किसको दे दिए? Cairn इंडिया लिमिटेड को, जो कि इंडिया बेस्ड एंटिटी है। तो इसके अगेन शेयर्स ट्रांसफर करे जा रहे हैं और ये क्या है, बाहर की एंटिटी है। अगेन Section 9 का वही झोलमाल कि बाहर की एंटिटी कोई भी इंडियन एंटिटी को या फिर किसी भी और एंटिटी को शेयर्स ट्रांसफर कर रही है, बाहर की एंटिटी के शेयर्स ट्रांसफर कर रही है, यानी कि इंडियन कैपिटल एसेट नहीं है वो जिसके शेयर्स ट्रांसफर करे जा रहे हैं। और ये ट्रांसफर करने पे जितने भी कैपिटल गेन्स आ रहे हैं इस वाली एंटिटी को सरकार के लिए कैपिटल गेन्स टैक्स दो, लेकिन ये देने को तैयार नहीं। क्यों? वही आर्ग्यूमेंट कि ये जो एंटिटी है ये इंडिया में सिचुएटेड नहीं है और Section 9 कहीं पे भी नहीं बोलता कि जो भी इंडिया की बाहर की एंटिटी है अगर वो भी इंडियन एसेट से वैल्यू डिराइव करती है तो इसको ट्रांसफर करने पे आने वाले गेन्स उन पे भी इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली वही दिक्कत जो भी Vodafone में आ रही थी वही दिक्कत यहाँ पे भी आने लग गई। तो Cairn UK holdings which is based in Britain, उसने जब 100% इक्विटी शेयर्स दिए of Cairn India holdings UK, किसको? Cairn इंडिया को, यानी कि इसने जब इसके 100% शेयर्स जो कि इसके पास थे, इसके पास थे, वो जब इसने दे दिए हैं Cairn इंडिया लिमिटेड को, तो उस टाइम पे क्या हुआ, इसने तो 100% शेयर्स दे दिए, बदले में क्या हो गया, इसको मिल गए 69% शेयर्स Cairn इंडिया लिमिटेड में। और यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन हो गई इसमें आपने कुछ ना कुछ दिया है, कुछ ना कुछ मिला है। जो मिला है उसकी वैल्यूएशन करके सरकार ने बोला इतना आपका कैपिटल गेन बनता है, जो कि अराउंड 24,500 करोड़ इतने का निकाल के बताया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कि इतने का आपको गेन हो गया है काइन ग्रुप को। और कैपिटल गेन्स टैक्स ये आपको कितने का देना पड़ेगा इस गेन पे, 6000 करोड़ के आसपास का। इतने की डिमांड रेज करी गई Cairn Energy पे, और कब, 2006 की ट्रांजैक्शन के बेसिस पे। लेकिन ये जो डिमांड रेज करी गई ये अभी नहीं रेज करी गई 2006 में। देखिए 2009 में क्या हुआ? Shares of the Cairn group in Cairn India were sold to Petronas. और ये पेट्रोनास क्या है? एक Malaysian oil and gas company है। यानी कि कुछ ना कुछ शेयर्स जो भी उनके पास इस इंडियन एंटिटी के थे, 69% शेयर्स थे ना, 69 में से कुछ परसेंटेज पेट्रोनास को बेच दिए, क्योंकि इंडिया से वो एग्जिट करना चाह रहे थे। धीरे धीरे इन्वेस्टर्स को ढूंढ रहे थे, जो जो मिलता जा रहा था, अच्छी डील स्ट्राइक हो रही थी, बेचना शुरू कर रहे थे। तो इंडिया से जब निकलने लग गए तो 2009 में पहले उन्होंने इनको बेचा कुछ ना कुछ स्टेक, और 2011 में वेदांता को बेचा। वेदांता क्या है? एक माइनिंग कंपनी है। तो 2011 में थोड़ा स्टेक इनको भी बेचा गया। लेकिन उसके बाद देखिए क्या हुआ साइडलाइन में 2012 में क्या हुआ था, मैंने आपको Vodafone वाले केस में बताया था। Vodafone वाले केस में जब सुप्रीम कोर्ट में सरकार हार गई थी तो उन्होंने रेट्रोस्पेक्टिवली सेक्शन नंबर 9 के अंदर एक्सप्लेनेशन 5 डाल के और बाकी भी कुछ सेक्शंस के अंदर अमेंडमेंट्स करके सरकार ने क्या बोला, हमेशा से ही लॉ को हम चेंज कर देते हैं रेट्रोस्पेक्टिवली और अब आपको टैक्स देना पड़ेगा चाहे आपने बाहर की एंटिटी के शेयर्स ट्रांसफर करे हो। क्यों? क्योंकि बाहर की एंटिटी के शेयर्स अपनी सब्सटैंशियल वैल्यू इंडियन एसेट से डिराइव कर रहे हैं, इसलिए हम उसको भी मान रहे हैं, वो भी इंडिया में सिचुएटेड है। तो ये 2012 की रेट्रोस्पेक्टिव Amendment आ गई थी Vodafone केस में, और वो जैसे ही Amendment आई, क्या अब कायन इंडिया को भी पकड़ा जा सकता है? बिल्कुल पकड़ा जा सकता है। कायन ग्रुप ये जो था ये भी एग्जैक्टली सेम लॉ, उसी टैक्स लूप होल को एक्सप्लॉइट करके तो पैसे बचा रहा था। तो Cairn Energy ने जब ये ट्रांजैक्शन करी थी 2006 में, तब कैपिटल गेन्स निकल के आए थे, लेकिन सरकार ने उस टाइम पे कुछ भी नहीं बोला, ना ही टैक्स के बारे में बताया। 2009 थोड़ा स्टेक बेचा गया, तब भी सरकार ने कुछ नहीं बोला। 2011 थोड़ा और स्टेक बेच दिया गया वेदांता को, तब भी सरकार ने कुछ नहीं बोला। सरकार को होश ही नहीं था। क्यों? क्योंकि वो Vodafone के पीछे पड़े हुए थे और Vodafone से सारा का सारा टैक्स निकालने की कोशिश कर रहे थे। बट फाइनली जब 2002 में रेट्रोस्पेक्टिव Amendment करी और लगा कि Vodafone से रिकवरी हो सकती है, तो तब सरकार ने सूंघना शुरू करा कि ऐसे कितने और बड़े बड़े केसेस हैं जहां पे सिमिलर ग्राउंड्स पे सिमिलर टैक्स लूप होल को एक्सप्लॉइट करके टैक्स एवेड करा गया है। और उन्होंने 17 केसेस आइडेंटिफाई करे, not only Vodafone and Cairn Energy, इनके अलावा 15 और एंटिटीज थी। तो इन 17 के 17 को 2012 वाली रेट्रोस्पेक्टिव Amendment करने के बाद नोटिस भेजा गया। 2014 में काइन ग्रुप उसने ट्राई करा सेल करने का कि अपना रिमेनिंग जितना भी स्टेक बचा है काइन इंडिया में उसको बेचते हैं और इंडिया से एग्जिट करते हैं। और रिमेनिंग स्टेक जब उन्होंने बेचने की कोशिश करी, जो कि अराउंड 10% के आसपास का था, I guess 9.8% था, तो ये जब बेचने की कोशिश करी तो टैक्स अथॉरिटीज़ ने नहीं बेचने दिया। क्यों? इंडिया में आपने सारी एसेट्स बेच दी और निकल गए तो आपसे पैसा रिकवर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो सरकार ने क्या बोला, अभी आपके ऊपर टैक्स डिमांड आ रखी है 2006 वाले केस के रिस्पेक्ट में, तो आपको ये परसेंटेज हम बेचने नहीं देंगे किसी भी एंटिटी को। Tax authorities prevented Cairn from selling the same. And उसके बाद देखिए उन्होंने दो तीन चीज़ें करी डिपार्टमेंट ने। डिपार्टमेंट ने ये वाला जो स्टेक था Cairn Energy का वो खुद बेच दिया और उसके बाद जितने भी प्रोसीड्स आए अपने पास रख लिए, प्लस इन्हीं शेयर्स के ऊपर जो भी डिविडेंड मिलना था काइन ग्रुप को वो भी अपने पास रख लिया। एंड उसके साथ साथ टैक्स रिफंड्स बनते थे काइन ग्रुप के कुछ अनरिलेटेड केसेस में। इंडिया में उन्होंने कुछ सालों में जब भी उनका टैक्स बनता था लेटेस्ट से 10,000 करोड़ का, अगर 11,000 करोड़ पे कर दिया होगा तो 1,000 करोड़ का रिफंड मिलना चाहिए कायदे से। तो 2006 की बात नहीं हो रही, उस साल के टैक्स की बात नहीं हो रही, बाकी सालों की बात हो रही है। रिफंड बनता था कुछ ना कुछ, सरकार ने कहा वो भी वापस नहीं देने वाले, वो भी रख लेंगे। क्यों? माना किसी और साल का रिफंड है, लेकिन किसी साल का पैसा लेना भी तो है आपसे हमें।
तो वो लेने के लिए ये भी चीज़ रिकवरी के तरीके से हम होल्ड बैक करते हैं और अपने पास रख लेते हैं। तीन तीन तरीके से एग्रेसिवली देखिए, Vodafone के केस में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, रिकवरी कुछ भी नहीं हुई थी सरकार के द्वारा, कोई भी उसकी एसेट बेची भी नहीं गई थी। लेकिन Cairn Energy के केस में सरकार ने थोड़ा एग्रेसिवली इसको परस्यू करके इनसे थोड़ी तो रिकवरी कर ली। अभी जब रिकवरी करी गई, आपने एग्रेसिव एक्शन लिया है तो सामने वाला वो भी एग्रेसिव एक्शन लेगा। इन्होंने लिया भी एग्रेसिव एक्शन, देखिए कैसे एग्रेसिव लिया। पोस्ट 2014 क्या क्या होता है सारे इवेंट्स देखिए। काइन ग्रुप को वही चीज़ पता चल गई थी, Retrospective Amendment हो चुकी है, इंडिया में किसी भी कोर्ट में अगर जाएंगे तो कोई भी फायदा नहीं होने वाला, तो वो सीधा गए international. Cairn group approaches permanent court of arbitration, यहीं पे पहुंच गए। क्यों? उनको दिख रहा था Vodafone इसी केस में फंसा हुआ है और वो भी पीसीए यहीं पे जाके लड़ रहा है, तो पीसीए में वो भी पहुंच गए at Hague Netherlands and contested that the retrospective amendment in law was in gross violation of the fair and equitable treatment. Same clause की बात करी जा रही है, सेम आर्टिकल की बात करी जा रही है डी टी डबल ए के अंदर, which is promised under the India UK bilateral investment treaty. इन्होंने India Netherlands bilateral investment treaty को इन्वोक नहीं करा, इंडिया यूके वाली ट्रीटी को इन्वोक करा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेदरलैंड्स आ ही नहीं रहा था। जो एंटिटी के शेयर्स दिए गए थे 2006 में काइन इंडिया लिमिटेड को, वो एंटिटी कहाँ की थी? काइन इंडिया होल्डिंग्स के शेयर्स दिए गए थे, जो कि यूके बेस्ड एंटिटी थी। मैंने आपको बताया था ना, इसके 100% शेयर्स ट्रांसफर करे गए थे काइन इंडिया लिमिटेड को, जो कि इंडिया की एंटिटी है, ताकि उसकी सारी की सारी इंडियन एसेट्स काइन ग्रुप की वो उसको ट्रांसफर करी जा सके। और इसके नाम में इंडिया तो आ रहा है, लेकिन ये ब्रिटेन की एंटिटी है। तो ब्रिटेन की एंटिटी के शेयर्स ट्रांसफर करे गए हैं, इंडिया टैक्स डिमांड कर रहा है, कौन सी ट्रीटी इन्वोक करेंगे? India Britain treaty, India UK treaty, उसको इन्वोक करा गया, इंडिया नेदरलैंड्स ट्रीटी को इन्वोक नहीं करा गया। लेकिन दोनों ही ट्रीटीज में सिमिलर आर्टिकल्स थे और सिमिलर आर्टिकल को यूज करके पीसीए के अंदर सेम आर्ग्यूमेंट डाली गई कि Retrospective Amendment गलत है, आप आगे से हमें ये चीज़ करने से रोकना चाहते हैं रोकिए, लेकिन पुरानी जो चीज़ हमने कर ली है आपके लॉ को देख के, उसको आप रिवर्स नहीं करवा सकते, उसको ऐसे छुड़वा नहीं सकते, उस पर टैक्स डिमांड नहीं कर सकते। तो ये प्रोसेस 2014 में काइन ग्रुप ने चालू कर दिया, लेकिन इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवली चालू करा। कैसे देखिए, हाँ ये तो हमने पूरा पढ़ लिया। अब आगे बढ़ते हैं, दिसंबर 2020 यहाँ पे पहुँचते हैं। कोर्ट जो था पीसीए, उसने एग्री कर लिया कि हाँ सही कह रहे हैं काइन ग्रुप, इनके साथ भी गलत हुआ है, सरकार को ऐसे नहीं करना चाहिए था, Retrospective Amendment वो गलत चीज़ है। And it asked the government to do as follows, ये सारी की सारी चीज़ें करने के लिए बोला गया। फुल्ली कॉम्पनसेट करिए काइन को, किस चीज़ के लिए? उस 10% स्टेक के लिए जो कि वो बेच सकते थे और उनको आपने नहीं बेचने दिया, आपने खुद से बेच के पैसे अपने पास रख लिए। तो जो भी आपके पास पैसा आया था वो पूरा का पूरा फुल्ली आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा काइन ग्रुप को पेमेंट करके। प्लस उसके साथ साथ अवॉर्ड करिएगा the refund in unrelated tax matters. मैंने आपको बताया था ना, अनरिलेटेड टैक्स मैटर्स थे, रिफंड बनते थे, नहीं दिए गए थे, तो जो भी रिफंड देने बनते थे सारे के सारे दे दीजिए। ये दोनों मिला के मोटे मोटे तौर पे 1.2 बिलियन डॉलर्स की पेमेंट निकल के आ रही थी, जो कि सरकार को अब करनी पड़ेगी काइन ग्रुप को, जो कि 9000 करोड़ के आसपास की निकल के आती है। उसके साथ साथ पीसीए ने क्या बोला, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने, उन्होंने बोला इंटरेस्ट भी आपको पे करना पड़ेगा इस अमाउंट पे जो कि इतने टाइम से आपने दबा के रखा हुआ है काइन ग्रुप का। एंड उसके साथ साथ इनकी जितनी भी लीगल कॉस्ट लगी है वो भी आपको देनी पड़ेगी। लीगल कॉस्ट इनकी 160 करोड़ के आसपास, 170 करोड़ के आसपास की निकल के आ गई थी।
तो ये सारी की सारी चीज़ें अब सरकार को देनी पड़ती, किसको? इनको देनी पड़ती, Cairn ग्रुप को। और Vodafone में भी सिमिलर चीज़ हुई थी, उनसे पैसे तो रिकवर नहीं करे गए थे, तो पैसे तो वापस नहीं करने थे, लेकिन लीगल कॉस्ट के नाम पे 40 करोड़ के आसपास अपनी जेब से सरकार को देना पड़ता, प्लस इंटरेस्ट देना पड़ता अगर टाइम पे उस 40 करोड़ की पेमेंट नहीं करते तो। अब दोनों ही केसेस में उल्टा सा केस पड़ गया है, टैक्स लेने की कोशिश कर रहे थे वो तो मिलने नहीं वाला, उसके अलावा उसके ऊपर से इंटरेस्ट, लीगल कॉस्ट वगैरह वगैरह ये भी देनी पड़ेगी। और मज़े की बात, सिर्फ Cairn Energy और Vodafone को नहीं देनी पड़ेगी, बाकी 15 एंटिटीज़ को भी देनी पड़ सकती है जिनको आप परस्यू कर रहे हैं सेम केस के अंदर। तो यहाँ पे देखिए सरकार ने करा क्या, गवर्नमेंट ने दोनों ही केसेस में, Vodafone वाले केस में भी और इस Cairn Energy वाले केस में भी, they refuse to comply contesting that PCA जो है permanent court of arbitration, it does not have jurisdiction in tax matters, यानी कि हमारे टैक्स मैटर्स में आप दखल अंदाजी नहीं कर सकते, आप नहीं बता सकते हमें क्या करना चाहिए। हारने के बाद ये बोलना बहुत आसान होता है। Government has petition the Dutch court of appeals to set aside the arbitration award. Dutch क्या होता है? नेदरलैंड्स की ही बात हो रही है, वहाँ के लोगों को डच बोला जाता है। तो डच कोर्ट ऑफ अपील्स जो कि नेदरलैंड्स में है, पीसीए भी नेदरलैंड्स का ही था, यहाँ पे अपील करा गया कि आर्बिट्रेशन में जो भी यहाँ पे अवार्ड दिया गया है इसको सेट असाइड कर दीजिए ताकि हमें कुछ भी नहीं पे करना पड़े और टैक्स डिमांड को हम परस्यू कर पाएँ। यहाँ पे अप्लाई भी कर दिया सरकार ने। तो दोनों ही केसेस में मना कर दिया कि हम पेमेंट नहीं करने वाले, परस्यू करते रहेंगे टैक्स डिमांड को, और उसके साथ साथ हम इस आर्बिट्रेशन वाले अवार्ड को हटाने के लिए आगे भी परस्यू कर रहे हैं किसी ना किसी इंटरनेशनल फोरम पे। ये सरकार का स्टांस था। Cairn ग्रुप जो था उन्होंने कहा तुम करते रहो परस्यू, तुम्हें जहाँ पे करना है, मेरे फेवर में एक अवार्ड आ चुका है जो कि पीसीए ने बोला है और तुम्हें पेमेंट करनी पड़ेगी। सरकार ने कहा नहीं करते, जो करना है कर लो। तो Cairn ग्रुप कह रहा है वही तो कर रहे हैं, जो करना है वही तो कर रहे हैं। इन्होंने क्या करा, इन्होंने सरकार से बातचीत करी ही नहीं कि भाई साहब पैसे दे दो, इन्हें पता था सरकार नहीं देने वाली। They started contesting in the courts of countries like US, UK, France, Canada वगैरह वगैरह to freeze the assets of the Indian government to honor the PCA's यानी कि Permanent Court of Arbitration's 1.2 billion dollar arbitration award। यानी कि इन्होंने हर दूसरी कंट्री जहां पे Indian Government की अच्छी खासी एसेट्स हैं वहां पे जाके ये पीसीए का अवार्ड दिखाना शुरू कर दिया कि भाई साहब हमें 1.2 बिलियन डॉलर्स मिलने चाहिए, सरकार नहीं दे रही है, इनकी एसेट्स आपकी कंट्री में है। अब पीसीए की जो जजमेंट होती है वो बाइंडिंग नहीं होती किसी भी नेशन के लिए, लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जितने भी आपके निकल के आते हैं उनको जितनी भी कंट्रीज रिस्पेक्ट करती हैं और उनके डिसीजंस को मानती है, ये इन्फोर्स करवा सकती हैं इन अवार्ड्स को। और वही चीज़ हुई भी। जैसे ही हर कंट्री के अंदर जा जाके केस फाइल करने लग गई कि Indian Government की एसेट हमें फ्रीज करने की अपॉर्चुनिटी दे दीजिए ताकि इस अमाउंट को हम इनसे रिसीव कर पाएँ, तो हुआ क्या, फ्रांस में इनको हल्की सी जीत मिल भी गई। कैसे मिली है यहाँ पे बात करेंगे, लेकिन पहले इसको देखिए। Cairn ने क्या कर दिया, इन कंट्रीज़ में जहाँ पे इन्होंने बोला कि इतना इतना हमें मिलना चाहिए अवार्ड और ये एसेट्स हम फ्रीज करवाना चाहते हैं Indian Government की, तो वैल्यू देखिए कितनी वैल्यू की एसेट्स आइडेंटिफाई करके उन्होंने रखी हुई थी। 5 लाख करोड़ की यानी कि 70 बिलियन डॉलर्स की एसेट आइडेंटिफाई करके Cairn ग्रुप ने इन सारी कंट्रीज़ को बता दी कि इतनी की एसेट्स हमने आइडेंटिफाई करके रख रखी हैं जो कि Indian Governments की आपकी कंट्रीज़ में हैं, ये हमें फ्रीज करने दीजिए ताकि हमें ये जो अवार्ड देने की बात करी गई थी पीसीए के द्वारा जो कि Indian Government कंप्लाई नहीं कर रही है, जिससे वो हमें मिल पाए।
जुलाई 2021 में क्या हुआ है देखिए, फ्रेंच कोर्ट ने अलाउ कर दिया काइन को to freeze the Indian government's assets of around 175 crore। ये पहला ऑर्डर था जो कि Indian Government के अगेंस्ट आया था, जहां पे प्राइवेट एंटिटी को इंडिया के बाहर Indian Government की एसेट्स को फ्रीज करने के लिए अलाउ कर दिया गया था। तो ये जैसे ही ऑर्डर आया, यहाँ से सरकार घबरानी शुरू हो गई कि अब ये वेट नहीं कर रहे हैं, अब बात ये नहीं रह गई है कि एक फोरम पे जा रहे हैं, दूसरे पे जा रहे हैं, कभी कोई जीत रहा है, कभी कोई जीत रहा है। अब हमारी भारत सरकार की एसेट्स फ्रीज होनी चालू हो गई है। और ये स्टेप आने के बाद देखिए क्या हुआ है। अब आते हैं प्रेजेंट पोजीशन पे। Vodafone, काइन ग्रुप दोनों के केसेस समझने के बाद अब आपको ये बहुत अच्छे से समझ आएगा कि अब हुआ क्या है। अगस्त 2021, the total amount demanded from 17 entities, मैंने आपको बताया था ना टोटल 17 एंटिटीज थी जिनको Retrospective Amendment करने के बाद सेक्शन नंबर 9 में एक्सप्लेनेशन 5 जो ऐड करी गई थी वो ऐड करने के बाद टैक्स रिकवरीज इन 17 एंटिटीज से निकल के आ रही थी और इनसे इंक्लूडिंग इंटरेस्ट कितनी रिकवरीज निकल के आ रही थी, 1 लाख करोड़ से ज़्यादा की, 1.1 लाख करोड़ के आसपास की थी। India has lost at the PCA यानी कि permanent court of arbitration in two major cases out of these 17। 17 में से दो मेजर केसेस में तो हार ही चुके हैं और बाकी 15 भी क्योंकि सिमिलर ग्राउंड्स पे लड़े जाएंगे वहां पे भी हारने के अच्छे खासे चांसेस हैं। काइन ग्रुप जो है उनने स्टार्ट भी कर दिया है इंडिया की एसेट्स को फ्रीज करना, जो कि आपको मॉनेटरी लॉस भी देगी और उसके साथ साथ पब्लिक में थू थू भी होगी कि गवर्नमेंट की एसेट्स फ्रीज करी जा रही है, मजाक थोड़ी है। Difficult to overturn the decision. अच्छा एक और चीज़ मैंने आपको बताया था ना, पीसीए में हारने के बाद इन्होंने आगे जाके परस्यू करना शुरू कर दिया केस को कि हम ओवरटर्न करवाएंगे इस डिसीजन को, लेकिन बहुत मुश्किल है ओवरटर्न करवाना। क्यों? क्योंकि पीसीए में जो भी जजेस होते हैं, आर्बिट्रेटर्स होते हैं, उनमें से कुछ आर्बिट्रेटर्स सरकार भी अपॉइंट करती है, दोनों पार्टीज अपॉइंट करती हैं। तो यहाँ पे इंडिया ने जो भी आर्बिट्रेटर अपॉइंट करे थे उन्होंने भी इंडिया के अगेंस्ट वोट करा था, यानी कि इंडिया के जो नॉमिनी थे इस पीसीए में उन्होंने भी बोला था कि इंडिया गलत कर रहा है, Section 9 के अंदर Retrospective Amendment नहीं करी जा सकती, this is in gross violation of these double taxation avoidance agreements. और ये चीज़ होने के बाद देखिए क्या लग रहा है, अब ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे आप हार चुके हैं, आपके अगेंस्ट जो भी चीज़ें बोली जा रही है वो सारी आपको पे करनी पड़ेगी। आगे जीतने के चांसेस बहुत कम निकल के आ रहे हैं क्योंकि आपके खुद के नॉमिनेटेड लोग वो ही बोल रहे हैं कि आपने गलत करा है। PCA has not just waived the demanded tax, यानी कि जो आप टैक्स डिमांड कर रहे हैं सिर्फ ये नहीं बोला गया है कि इसको परस्यू मत करो, उसके साथ साथ काफ़ी केसेस में आपको इंटरेस्ट भी पे करने के लिए बोला जा रहा है अगर आपने पैसे जमा कर रखे थे तो, और लीगल कॉस्ट जो थी इन सारी की सारी एंटिटीज़ की वो भी बेयर करने के लिए बोला जा रहा है। तो उल्टा ही केस पड़ गया है, कुछ लेना चाह रहे थे देना पड़ेगा। लेकिन आपको ये सारी की सारी चीज़ें होने के बाद अगस्त 2021 में एक बिल टेबल करा गया in Lok Sabha by the NDA government. NDA government कौन सी है? वो गवर्नमेंट जिसके अंदर बीजेपी मेजोरिटी में है, करंट गवर्नमेंट। इन्होंने जो बिल टेबल करा वो किस लिए था? To reverse the retrospective amendment subject to the following conditions, यानी कि हम Retrospective Amendment जो भी 2012 में करी गई थी जिसकी वजह से 17 एंटिटीज फंसी हुई हैं, इस Amendment को हटा देंगे। मतलब Amendment को नहीं हटाएंगे, वो तो रहेगी, लेकिन उसका Retrospective Effect हटा देंगे, एज अ रिजल्ट ऑफ विच ये 17 की 17 एंटिटीज पे जो भी केस चल रहा है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन ऐसे नहीं हटा रहे हम अनकंडीशनली कि बस हटा देते हैं, कंडीशंस हैं इसके पीछे, अगर कंडीशंस को फॉलो करोगे तभी जाके ये वाली Retrospective Amendment हटने वाली है।
कंडीशंस क्या हैं देखिए, Government will not pursue any of these 17 entities for the tax and will refund the 8100 crore जो भी उन्होंने ऑलरेडी कलेक्ट कर रखे थे अभी तक। वो बेच बाच के, टैक्स रिफंड्स रोक के या फिर डिविडेंड कलेक्ट करके, मैंने आपको बताया था ना काइन ग्रुप में जो भी कलेक्शंस करी गई थी 7900 करोड़ तो उनसे ही कलेक्ट करा गया था, 200 करोड़ के आसपास बाकियों से भी कलेक्शन आ रखी थी। तो जो भी कलेक्शन ऑलरेडी आ रखी है वो वापस कर देंगे। बाकियों से जो कलेक्शन की डिमांड हमने कर रखी है, मैंने बताया था 1 लाख करोड़ से ऊपर की थी, वो डिमांड हम नहीं करने वाले, अब पैसा नहीं डिमांड करने वाले हैं। लेकिन जितना भी पैसा हमारे पास था, ये जो हम वापस करने वाले हैं, ये विदाउट इंटरेस्ट वापस करेंगे, इस पर इंटरेस्ट नहीं पे करेंगे। जबकि पीसीए ने क्या बोला था, इंटरेस्ट भी आपको पे करना पड़ेगा इस वाले अमाउंट पे। तो सरकार ने कंडीशन रखी, Retrospective Amendment हटाने के लिए तैयार हैं लेकिन इंटरेस्ट पे नहीं करने वाले। दूसरी कंडीशन क्या थी, जो भी बेनिफिटिंग पार्टीज हैं, यानी कि ये 17 एंटिटीज जिनसे अब टैक्स डिमांड नहीं करा जाएगा, they must withdraw any pending litigations. कहीं पे भी कोई भी लिटिगेशंस चल रही है, चाहे इंडिया के कोर्ट्स में चाहे बाहर के कोर्ट्स में, वो आपको विड्रॉ करनी पड़ेगी। गवर्नमेंट के अगेंस्ट आप परस्यू नहीं कर सकते किसी भी केस को, एंड अंडरटेक करना पड़ेगा कि आगे भी ये बेनिफिट लेने के बाद भी आप कोई भी डैमेजेस क्लेम नहीं करेंगे सरकार से ऑन एनी ग्राउंड्स। यानी कि अभी के अभी मैटर को रफा दफा कर दो, तुमसे टैक्स नहीं लेंगे और जो भी पैसा ले रखा है वो वापस कर देंगे, लेकिन ना तो इंटरेस्ट देंगे, ना ही लीगल कॉस्ट बेयर करेंगे, ना ही कोई भी डैमेजेस देंगे। ये थी सरकार की कंडीशन इन द बिल जो भी अभी अभी टेबल करा गया है। और ये बिल टेबल करने के टाइम पे देखिए कुछ स्टेटमेंट्स दी गई जो कि मुझे थोड़ी ऑब्जेक्शनेबल लगती हैं। लास्टली इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, statements made while presenting the bill to reverse retrospective effect of the amendment. सबसे पहली चीज़, NDA Government जो कि मेजरली बीजेपी कॉन्स्टिट्यूट करती है, उन्होंने बोला that they were against this retrospective tax even when in opposition during 2012। यानी कि 2012 में जब यूपीए गवर्नमेंट थी, यानी कि कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, जहां पे प्रणब मुखर्जी ये वाली अमेंडमेंट लेके आए थे, retrospective amendment to tax all of these entities, तो उस टाइम पे बीजेपी ऑपोजिशन में थी। तो अभी ये बिल टेबल करने के टाइम पे अगस्त 2021 में बीजेपी की जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्होंने बोला कि हम तो उसी टाइम पे मना कर रहे थे कि ये बहुत गलत है, ड्रैकोनियन लॉ है। एक क्वेश्चन उठ के आता है कि अगर आप उसी टाइम पे मना कर रहे थे और आप अभी तक ये प्रेजेंट करना चाह रहे हैं बिल प्रेजेंट करने के टाइम पे कि हम तो कभी भी इसके फेवर में थे ही नहीं, ये था ही हमेशा से गलत, तो आपको 7 साल हो गए हैं पावर में आए हुए, 2014 से आप पावर में हैं, आपको क्या चीज़ रोक रही थी 7 साल से इस केस को छोड़ने से? 17 एंटिटीज़ को आप 7 साल से परस्यू कर रहे हैं, आपको 7 साल के बाद क्यों रियलाइज़ हुआ कि यूपीए गवर्नमेंट ने कोई ना कोई गलती करी थी? 7 साल तक अगर आप उसी केस को परस्यू कर रहे थे तो वो गलती एक गवर्नमेंट की नहीं, दोनों ही गवर्नमेंट्स की मानी जाएंगी, इक्वली मानी जाएगी। क्योंकि 7 साल के बाद आप ये नहीं बोल सकते कि हम तो कभी भी इस चीज़ को चाहते ही नहीं थे। अगर आप चाहते नहीं थे तो फिर टैक्स पेयर्स का हार्ड अर्न्ड मनी क्यों स्पेंड करा जा रहा था without any intention to win? PCA में लॉयर्स भी आप हायर कर रहे थे, केसेस भी लड़ रहे थे, तो यहाँ पे जो फीस लगती है, इंडियन कोर्ट्स में जो फीस लगती है, अगर आपको ये लगता ही गलत है कि ये टैक्स लगना ही नहीं चाहिए था, तो फालतू में टैक्स पेयर्स का पैसा क्यों वेस्ट करा जा रहा था, इस लीगल कॉस्ट को क्यों इनकर करा जा रहा था जब आपकी इंटेंशन थी ही नहीं जीतने की? अगर आप उनको हराना ही नहीं चाहते थे, Retrospective Amendment के तरीके से टैक्स कलेक्ट ही नहीं करना चाहते थे तो।
तो मुझे थोड़ा अजीब सा लगता है कि ये वाली स्टेटमेंट दी गई पार्लियामेंट के अंदर बिल प्रेजेंट करने के टाइम पे। एक्सपर्ट्स की वही ओपिनियन निकल के आई that this doesn't really make any sense. आप उस चीज़ को शेड ऑफ नहीं कर सकते कि हम तो इस चीज़ को नहीं मानते थे। अगर आप सात साल से इस चीज़ को मान रहे हैं और सिर्फ मान नहीं रहे, आप उसको इंटरनेशनली परस्यू भी कर रहे हैं, लीगली उन एंटिटीज़ को हराने की कोशिश भी कर रहे हैं। और एक और चीज़ देखिए, एक और दिक्कत देखिए इस वाले क्लेम में, ये जो सरकार ने स्टांस लिया है कि रेट्रोस्पेक्टिव Amendment इसको हम हटा देंगे, ये स्टांस कब आई है? क्या सरकार जीतते हुए बोल रही है कि नहीं हम इस टैक्स को छोड़ने को तैयार हैं? नहीं, हारने के बाद बोल रहे हैं। दोनों बड़ी बड़ी एंटिटीज़, कायन ग्रुप, Vodafone, इन दोनों ने जब पीसीए में हरा दिया और उसके बाद कोई भी आपके पास तरीका नहीं दिख रहा है जहां पे आप जीत पाएंगे, क्योंकि आपके ही नॉमिनीज पीसीए में आपके अगेंस्ट रूल कर रहे हैं, तो जब आपको बिल्कुल ही डेड एंड दिख रहा है और ये दिख रहा है कि और एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा इंटरेस्ट लीगल कॉस्ट के नाम पे, तो एक ओपिनियन तो ये भी निकल के आ सकती है कि आप ये जो मूव कर रहे हैं ये आप उनके फेवर में नहीं कर रहे, सामने वाली एंटिटीज़ के फेवर में, अपने फेवर में कर रहे हैं, ताकि आपको इंटरेस्ट या फिर लीगल कॉस्ट नहीं बेयर करनी पड़े, जो कि पीसीए कह रहा है कि अब आपको बेयर करनी पड़ेगी। और दो एंटिटीज़ के केस में तो बोला ही गया है, पंद्रह एंटिटीज़ के केस में दोबारा बोला जा सकता है। तो इसको वन साइडेड मूव नहीं बोला जा सकता कि सरकार ने बहुत ज़्यादा फेवर कर दिया सामने वाली एंटिटीज़ पे। माना कि लिटिगेशन में दोनों ही एंटिटीज़ को फ़ायदा होने वाला है, सरकार को भी और सामने वाली एंटिटीज़ को भी, कि लीगली इस मैटर को और ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन बिल को टेबल करने के टाइम पे ये स्टेटमेंट्स देना कि हम कुछ ना कुछ फेवर कर रहे हैं, पुरानी गवर्नमेंट की गलतियाँ थी ये, हम तो कभी मानते ही नहीं थे इस चीज़ को, ये इस तरीके से पोर्ट्रे करना शायद प्रोफेशनल नहीं साउंड करता। द अदर थिंग इज, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी दैट हम कभी भी रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट्स को यूज़ नहीं करेंगे किसी भी एंटिटी को टैक्स करने के लिए। ये चीज़ अगेन मुझे थोड़ी ऑब्जेक्शनेबल लगती है, I will tell you why. देखिए, मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन है, why is India's retrospective amendment frowned upon by the world? अकेला इंडिया नहीं करता रेट्रोस्पेक्टिव Amendment कभी भी टैक्स लॉ के अंदर। ये जो इंस्टेंसेस हैं यूएस के अंदर भी देखे गए हैं, कनाडा में भी देखे गए हैं, फ्रांस में भी देखे गए हैं। तो जब बाहर की कंट्रीज़ भी अपने टैक्स रिकवरीज को अच्छे से करने के लिए, लोगों को टैक्स लूप होल्स एक्सप्लॉइट करने से रोकने के लिए रेट्रोस्पेक्टिव Amendment करती है लॉज के अंदर, तो हम भी कर सकते हैं। और इंडिया ने इस चीज़ को करा भी है, हमारा हक बनता है। सीधा सीधा दिख रहा है कि यहाँ पे टैक्स इवेशन करने की कोशिश करी गई है, प्राइमा फेसी ऊपर ऊपर से यही दिख रहा है। अब उस चीज़ को अगर रिकवर करने के लिए कोई भी रेट्रोस्पेक्टिव Amendment करी जा रही है, तो इसमें इतना क्या गलत है जिसकी वजह से हम इंटरनेशनली प्रेशराइज फील करें इस Amendment को वापस लेने के लिए। और एक और चीज़ देखिए, ये जो एमएनसीज होती हैं, बड़ी बड़ी एमएनसीज, ये काफ़ी केसेस में किसी भी कंट्री के अंदर टैक्स नहीं देती। जैसे कि अभी मैंने आपको एग्जांपल दिखाया था, ये जो कैपिटल गेन्स निकल के आए थे, चलो माना ये इंडिया के गेन्स नहीं है, किसी कंट्री के तो होने चाहिए ना जहाँ पे आप ऑपरेट करते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं और वहाँ पे टैक्स पे करें। ठीक है, आप इंडिया में टैक्स नहीं पे कर रहे, यूएस में पे करिए, ब्रिटेन में करिए, नेदरलैंड्स में करिए, लेकिन नहीं, ये एंटिटीज़ अपने प्रॉफिट्स को किसी ना किसी तरीके से ऐसी कंट्रीज़ में पहुंचा देती हैं जिन कंट्रीज़ में टैक्स लगता ही नहीं है, यानी कि टैक्स हेवन्स में पहुंचा देती हैं। तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको छोटा सा। अगर हर इंसान ऐसे ही टैक्स लूप होल्स को एक्सप्लॉइट करने लग जाएगा तो आपके टैक्स लॉज का कोई भी मतलब नहीं बनने वाला। एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको, सेक्शन नंबर 56 टू 10 के अंदर एक छोटा सा प्रोविजन है कि अगर आपको आपकी शादी के टाइम पे कोई भी गिफ्ट मिले हैं, चाहे किसी भी इंसान से मिले हों, किसी भी वैल्यू के मिले हों, किसी भी टाइप का गिफ्ट मिला हो, वो आपके हाथ में टैक्स नहीं होने वाला। नॉर्मली हो जाता है अगर पचास हज़ार से ज़्यादा की वैल्यू का होता है तो।
मान लीजिए इसी लूप होल को कि लैंग्वेज में तो बस ऐसे ही लिखा हुआ है, अगर मैं एक्सप्लॉइट करने लग जाऊँ तो कितनी ज़्यादा गलत चीज़ हो सकती है। देखिए, मान लीजिए कोई भी इंसान बार बार क्या करता है, पेपर्स पे डाइवोर्स ले लेता है जिस भी डेट पे उसको बड़ा गिफ्ट रिसीव करना है, और पेपर्स पे ही दोबारा शादी कर लेता है कोर्ट में जाकर। और ऐसे ही उसने अपनी ज़िंदगी में दस बीस बार कर लिया है। और ये दस बीस बार करके जिस भी डेट पे उसने ये करा था, बहुत मोटी ट्रांजैक्शंस करी है किसी भी इंसान के साथ, जहाँ पे अगर फिफ्टी सिक्स टू टेन लग जाता ये वाला पॉइंट ना होने की वजह से, तो ये इंसान फंस जाता, अच्छा टैक्स देना पड़ता। लेकिन अब इसको नहीं देना पड़ रहा। ये क्या कर रहा है, लूप होल को एक्सप्लॉइट कर रहा है। क्या सरकार ने कभी भी इमेजिन करा था इंसान बार बार शादी एक ही इंसान से ऐसे करेगा कि शादी कर ली, डाइवोर्स कर लिया, शादी कर ली, डाइवोर्स कर लिया, और हर शादी पे हम उसको रिलैक्सेशन देना चाहेंगे? नहीं, नॉर्मली कोई भी इंसान ऐसे नहीं करेगा। तो सरकार ने ना ही इस चीज़ को इमेजिन करा, ना ही सेक्शन के अंदर प्रोवाइड करा। लेकिन इसी चीज़ को कोई भी इंसान लूप होल मान के अगर एक्सप्लॉइट करने लग जाए और उसको ये चीज़ अलाउ कर दी जाए कि आप एक्सप्लॉइट करो क्योंकि सेक्शन में नहीं लिखा, तो ऐसे तो कोई भी इंसान टैक्स नहीं देने वाला। ऐसे हज़ारों लूप होल्स अभी मैं आपको बता सकता हूँ जो कि लॉ के अंदर है, जिनको एक्सप्लॉइट करके आप टैक्स बचा सकते हैं। बट इज़ दैट राइट? नहीं, वो टैक्स एवेजन तो नहीं कहलाएगी क्योंकि आपने लॉ को मान लिया है। लॉ जो ऊपर ऊपर से बोल रहा है वो तो चीज़ आप मान रहे हैं, लेकिन आप उसको तोड़ मरोड़ के ट्रांजैक्शन को ऐसे कर रहे हैं जहाँ पे सरकार ये टैक्स बेनिफिट जो भी आपको मिल रहा है वो देना नहीं चाहती थी। लॉ के हिसाब से आप चल रहे हैं, लेकिन आप लॉ की इंटेंशन के हिसाब से नहीं चल रहे। इसको क्या बोला जाता है? इसको टैक्स अवॉइडेंस बोला जाता है। तो जहाँ पे टैक्स प्लानिंग सही है, टैक्स अवॉइडेंस सही नहीं है। और सरकार ने ये जो स्टेटमेंट दी है बिल प्रेजेंट करने के टाइम पे, एक तो पहले तो रेट्रोस्पेक्टिव Amendment को वापस लेके, दूसरा ये चीज़ बोल के कि हम कभी भी आपके ऊपर रेट्रोस्पेक्टिव बेसिस पे Taxation नहीं करने वाले, क्या ये लोगों को इंसेंटिवाइज नहीं कर सकती एमएनसीज को या फिर किसी भी एंटिटी को कि लूप होल्स को ऐसे ही ढूंढते रहो और उनको एक्सप्लॉइट करके टैक्स बचाते रहो, किसी भी कंट्री में टैक्स मत पे करो? बिल्कुल कर सकती है incentivise. So there is also this counter argument कि शायद ये retrospective Amendment वापस लेना इन एमएनसीज के प्रेशर में आके, इंटरनेशनल कोर्ट्स के प्रेशर में आके शायद बहुत ही ज़्यादा वाइज मूव नहीं निकल के आए। और उसके साथ ये एश्योरेंसेस दे देना, ये भी काउंटर प्रोडक्टिव हो सकती हैं। लोग हो सकते हैं टैक्स लूप होल्स को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लॉइट करने लग जाएं और टैक्स प्लानिंग की जगह टैक्स अवॉइडेंस पे उतर आएँ। And the last point is, इन्होंने एक और चीज़ बोली, दिस बिल जो भी प्रेजेंट करा जा रहा है Amendment को हटाने के लिए, retrospective इफेक्ट को हटाने के लिए, this will boost investor confidence. सोच के देखिए, क्या ये एक्चुअली इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा? शायद नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि यहाँ पे कोई भी इन्वेस्टर जो भी बाहर से इंडिया में पैसा इन्वेस्ट करने वाला है, उसको एक सरकार दिख रही है जिसने जब टैक्स एवेजन हुई उसको रोकने के लिए हर पॉसिबल तरीका जो भी निकल के आ सकता था, चाहे इंडियन कोर्ट्स में केस लड़ना, चाहे लॉ को ओवरटर्न करना रेट्रोस्पेक्टिवली, चाहे इंटरनेशनल कोर्ट्स में जाके केस लड़ना, सब कुछ उन्होंने सारे के सारे पॉसिबल वेन्यूज एग्जॉस्ट कर दिए थे। और एग्जॉस्ट करने के बाद जब उनको दिखा कि वो हार गए हैं, तब उन्होंने बोला कि ठीक है, हम हार मान लेते हैं और उसको कंटेस्ट नहीं करने वाले आगे जाके। तो ये अगर आप इस तरीके से पोर्ट्रे करना चाहते हैं कि हम आपके ऊपर रेट्रोस्पेक्टिवली टैक्स नहीं लगाने वाले, तो शायद कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। कॉन्फिडेंस कब आ पाता? जब पीसीए की जजमेंट आने से पहले ही अगर सरकार ये वाली मूव कर देती, यानी कि हारने से पहले ही अगर ये वाली मूव कर देती, तो बिल्कुल कॉन्फिडेंस आता कि सरकार ने खुद से छोड़ दिया। अब कहीं ना कहीं ऐसी सी छवि बनती है कि मजबूरी में छोड़ना पड़ा है। और उसके साथ साथ अगर आप सोचते हैं इस स्टेटमेंट के बेसिस पे कि हम रेट्रोस्पेक्टिवली आपको अब बता रहे हैं कि टैक्स नहीं लगाने वाले, इसके बेसिस पे बाहर वाले इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस आना चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये वाला कॉन्फिडेंस हमें देना नहीं चाहिए बाहर वाली एंटिटीज़ को। दे शुड नॉट फील कि इंडिया में जो भी टैक्स में आपको लूप होल्स मिलेंगे टैक्स लॉज के अंदर, उनको एक्सप्लॉइट करके आप बच सकते हैं। क्योंकि अगर ये होने लग गया तो सबसे बड़ा खतरा पता है क्या होगा? बाहर की एंटिटीज़ इंडिया में आएंगी, हज़ारों लाखों करोड़ रुपए कमाएंगी, एक रुपये का टैक्स नहीं देगी, और जब सरकार को टैक्स की कमी होने वाली है इंडिया में खर्चे करने के लिए, तो टैक्स का बर्डन किस पे आएगा? आप जैसे और मेरे जैसे लोगों पे, the middle class and the lower class. हमारे ऊपर टैक्स रेवेन्यूज़ की कलेक्शन करने का सारा का सारा सरकार के ऊपर प्रेशर आने वाला है, और हमारे ऊपर इवेंचुअली जो भी टैक्स रेट्स लगते हैं वो लगेंगे। और हम ये सारी की सारी टैक्स प्लानिंग नहीं करते कि अपनी इनकम जो भी इंडिया में निकल के आनी चाहिए, इंडिया में जो टैक्स पे करना चाहिए वो बाहर पहुंचा दें इनकम और कहीं पे भी टैक्स पे ना करें। ये प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है मिडिल और लोअर क्लास के लिए। तो at the end of the day अगर ये बड़ी बड़ी एम एन सीज़ को ये लगने लग गया कि ये टैक्स लूप होल्स को एक्सप्लॉइट करके जितना भी टैक्स बचाना चाहें बचा सकते हैं, तो ये तो टैक्स देने से रहे, सारा का सारा टैक्स जितना भी डेफिसिट निकल के आता है वो हमें भरना पड़ेगा। And this is not the right thing, this is not the right way to go forward. मेरी तो यही ओपिनियन है, आपकी क्या ओपिनियन है बताइएगा। See you in the next video, bye bye.